हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel the English diary पर और मैं हूं आपका दोस्त विजय। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Nissim_Ezekiel से रिलेटेड एमसीक्यूज़ के बारे में। पार्ट वन में मैं आपको Nissim_Ezekiel की डिटेल वीडियोस दे चुका हूं और मैं यही उम्मीद रखता हूं कि आप सभी ने वो अच्छे से देख ली होंगी। आपको देखिए कुछ स्टेप्स फॉलो करने हैं। एक बार मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको बता देता हूँ ज़्यादा समय ना लेते हुए कि क्या-क्या चीज़ें, किन स्टेप्स को आप फॉलो करते हुए इस एलटी भर्ती में अपना सिलेक्शन करवाएंगे, कैसे आप सिलेक्शन पाएंगे, उसके बारे में मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूँ। देखो आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि सबसे पहले आप, जैसे मैंने पार्ट वन पर एक वीडियो डाली, आप उस वीडियो को देखिए, देखने के साथ साथ नोट्स बनाते जाइए, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैं बताता हूँ उन्हें हाईलाइट कर लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे अगर आज आपने शाम के टाइम एक वीडियो देखी तो उसकी रीडिंग या तो नाइट में लगाइए या अर्ली मॉर्निंग में उसकी रीडिंग लगाइए। रीडिंग मतलब उसको पढ़िए पढ़िए पढ़िए, कोशिश कीजिए कुछ चीज़ों को याद करने की ट्रिक के थ्रू जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ जैसे वैसे आप उनको याद करने की कोशिश कीजिए। फिर आप उसके पार्ट टू को देखिए, पार्ट टू में भी आप चीज़ों को रीडिंग लगाइए, याद करने की कोशिश कीजिए, नोट्स बनाने हैं वीडियो के साथ साथ, ठीक है। और फिर उसका बार बार दोहराना है। एक दो बार दोहराने के बाद नेक्स्ट पार्ट जो मैं आपको एमसीक्यूज़ के दे रहा हूँ उसमें आपको प्रैक्टिस करने की कितने क्वेश्चंस मुझसे यहाँ पे हो पा रहे हैं। अभी जो है स्टार्टिंग में मैं आपको काफ़ी ईजी क्वेश्चंस दे रहा हूँ जिससे कि आपका कॉन्फिडेंस ख़राब ना हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट स्टार्टिंग में मिलते हैं तो कहीं ना कहीं जो है हमारा बिलीव हमारे ऊपर से ब्रेक होता है। स्टार्टिंग में हमें बहुत ज़्यादा जो है टफनेस की तरफ नहीं जाना है, तो वही सोच के मैं आपको क्वेश्चंस का जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं रख रहा हूँ। लेकिन धीरे धीरे आपको जो है टेलीग्राम पे क्वेश्चंस की सीरीज़ मिलेगी जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही, रहेगी इस एलटी एग्जाम में, related to the particular, uh, writers, poets, जो भी हमारे ड्रामेटिस्ट वगैरह हैं, ठीक है। तो वन बाय वन हम वो करेंगे। अभी आपने कमला दास वगैरह की वीडियो देख ली होगी, Nissim_Ezekiel की भी हमने डिटेल बता दी है। आज हम एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करने जा रहे हैं और, अ, telegram link जो है डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उसे सभी लोग ज्वाइन कर लें और चैनल में कमेंट ज़रूर करें। जब भी आप वीडियो देखते हैं कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपका मेरे साथ इस पढ़ाई का अनुभव आपका कैसा रह रहा है। और थोड़ा सा ये है कि वीडियोस में प्रॉपर एक एग्जैक्ट टाइम पे नहीं डाल पाता हूँ, कभी मॉर्निंग, कभी इवनिंग, कभी नाइट, इस तरह से हो पाता है, क्योंकि, अ, मैं खुद गवर्नमेंट स्कूल में हूँ तो पूरे दिन वहाँ भी काम रहता है, वहाँ से आके जो टाइम मिलता है उस पूरे टाइम में मुझे ये सारी चीज़ें जो है करनी होती हैं, वीडियोस बनानी होती हैं। तो आपको पता ही है कि वीडियो बनाना अपने आप में एक मेहनत का काम है, काफ़ी समय लगता है। और अगर आपके कमेंट आते हैं तो मुझे थोड़ी सी ऊर्जा मिलती है और उस ऊर्जा स्ट्रेंथ से मैं और ज़्यादा आगे आपके लिए काम करने के लिए काफ़ी मोटिवेटेड रहता हूँ। तो आज की वीडियो में ज़्यादा समय मैंने आपको थोड़ा सा ले लिया है, उसके लिए सॉरी। या चलते हैं आज की वीडियो में। इन हिज पोएम पहला हमारा क्वेश्चन है, A morning walk, Nissim_Ezekiel talks about a barbaric city sick with slum, deprived of seasons, blessed with rain. Identify the city. तो यहाँ पर देखिए जो आइडेंटिफाई द सिटी हमने आपको, जब मैं आपको नोट्स करा रहा था तो मैंने आपसे उसमें भी बोला था कि आइडेंटिफाई द सिटी वाला क्वेश्चन इससे पूछा जाता है। तो ये फॉर्मेट रहेगा। एमसीक्यूज देने का मतलब ये है कि इस फॉर्मेट में आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो आपको ऐसी प्रिपरेशन करनी है अपनी। तो बारबरिक सिटी किसको कहा गया था? बॉम्बे को कहा गया था, मैंने उसमें बताया था। उम्मीद है कि आपको ये आ भी गया होगा। तो मैंने आपको बोला भी था B for barbaric, B for Bombay, तो ऐसे आप याद रख लेना। और बॉम्बे की जगह अगर वहाँ मुंबई लिखा हो तो आप ये मत ढूंढना कि बी भी बताया था। तो अभी जो बॉम्बे का नया नाम क्या है, मुंबई है, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको कितने आंसर्स आए। Which of the following poets wrote the essay Naples India and Mine? Naples India and Mine किसने लिखी? ऐसे ऑप्शन दिए होंगे अलग अलग टाइप के और आपको इनमें से एक छाटना है। तो ऑब्वियसली बात है Nissim Ezekiel ने जो है नेपल्स इंडिया एंड माइन लिखी है। निज़ीम और नेपल्स, बस ऐसे ही आपको ये याद करना है ट्रिक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है A Time to Change was written by. A Time to Change किसने लिखी? इस तरह से P Lal, W B Yeats, Nissim Ezekiel, Kamala Das option दिए होंगे। तो टाइम चेंज भी आपको पता है कि जो है Nissim Ezekiel ने लिखा है। अच्छा ये बताइए टाइम चेंज जो है, टाइम चेंज किस एज सॉरी किस ईयर में लिखा हुआ था? अगर आपको ये पता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, क्योंकि मैंने आपको ट्रिक में बताया था कि कैसे आप इसको याद रखोगे टाइम चेंज का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है The theme of Nissim Ezekiel's poem Night of the Scorpion is. Night of the Scorpion की थीम क्या थी? ठीक है, ये आपको बताना है कि नाइट ऑफ द स्कॉर्पियन जो है पोएम उसकी थीम क्या थी। मैंने आपको बोला भी कि स्टडी लवर चैनल में जाके आप एक बार ज़रूर इस पोएम को देख लेना, इसको पढ़ लेना। तो यहाँ पर ऑप्शन है selfless motherhood, helpless husband, hopeless children, restless spectators. तो इसका आंसर है सेल्फलेस मदरहुड, ये इसका राइट आंसर है, तो ये आपको पता रहना चाहिए। And the next question is, fifth वाला क्वेश्चन हमारा है Why had the scorpion entered the house in Ezekiel's Night of the Scorpion? इस पोएम में जो स्कॉर्पियन है वो जो है <clears throat> घर में कैसे घुस, क्यों घुस जाता है, मतलब रीज़न क्या होता है उसका घर के अंदर एंटर करने का। तो ऑप्शन है he had a diabolic plan, he wanted to test the patience of the villagers, he was seeking protection from the steady rain, he had been conjured up by fate. तो इसका राइट आंसर ये है, आप ये ऐसे करके याद कर लेना कि बारिश हो रही थी इसलिए बिच्छू अंदर आ गया, बारिश हो रही थी इसलिए बिच्छू अंदर आ गया। ही वॉज सीकिंग प्रोटेक्शन और उसे प्रोटेक्शन चाहिए थी इसलिए स्टेडी रेन, काफ़ी रेन चल रही थी तो इस वजह से वो अंदर घर के घुस गया था। तो ऐसे आप इसको याद करने की कोशिश कीजिएगा। नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है, स्क्रॉल करने में थोड़ा स्पीडली हो जा रहा है। Ezekiel's poem Background Casually written about, Background Casually जो है वो किसके बारे में लिखा हुआ है? His adver sorry advise advisories, his friend, his country, himself. किसके बारे में लिखा हुआ था? तो हिमसेल्फ के बारे में लिखा हुआ था, यानी स्वयं के बारे में जो है बैकग्राउंड कैजुअली पोएम में उन्होंने लिखा हुआ था। The next question is how long, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, how long did the sting of the poison last Nissim Ezekiel's poem Night of the Scorpion, यानी कितने घंटों तक जो है पॉइजन रहा, जहर रहा उस बिच्छू के काटने पे। All the night long, by twenty hours, the whole day, by ten hours. वैसे तो आपको याद होगा बट यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो है बाई ट्वेंटी आवर्स, कितना? बीस घंटे तक।
The next question is, यहाँ पर आठवां हमारा क्वेश्चन है, what did the husband do as last resort to remove the sting of the scorpion in Ezekiel night of the scorpion. Husband finally क्या करते हैं uh, उस डंक को या जो उसको काटा था उसको रिमूव करने के लिए। Use to powders mixture and herb, let the sting die out on its own, cursed his wife for tragedy, poured paraffin and put a match to it. तो यहाँ पर वो क्या करते हैं, वो करते हैं let the sting die out on its own, यानी छोड़ देते हैं, वो खुद ही अपने आप जहर जो है ख़त्म हो जाएगा इस सोच के। तो ये आपको पता रहना चाहिए। At the end of the poem the night of the scorpion, देख रहे हो बार बार यही पोएम से रिलेटेड क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर पूछे हुए, इंपॉर्टेंट है। The night of the scorpion, the mother is happy because, mother क्यों हैप्पी होती है? The effect of the poison waned, the villagers were so sympathetic, the scorpion spared her children, her husband took care of her. तो देखो यहाँ पर बच्चे और मदर के रिलेशंस के बारे में बात की गई है, तो इसीलिए आप याद रखिएगा जो है स्कॉर्पियन ने बच्चों को छोड़ के माँ को काटा, इसलिए वो काफ़ी खुश थी ताकि उसके बच्चों को कोई तकलीफ़ ना हो। ठीक है, मतलब इतनी तकलीफ़ उसके बच्चे नहीं सह सकते थे, ये वो जानती थी। Who among the following writers was a university professor of English? University professor of universe जो है इंग्लिश का कौन रहा था इन चार में से? तो ऑब्वियसली बात है कमला दास नहीं थी, मुल्कराज आनंद नहीं थे, नन ऑफ these का ऑप्शन नहीं है, या Nissim_Ezekiel इसका राइट आंसर है। ठीक है, the next question is background casually is written by. अभी तो हम इसको पढ़ ही रहे हैं, मैंने आपको पूछा है बैकग्राउंड कैजुअली का आप ईयर ज़रूर बताएंगे मुझे कमेंट बॉक्स में, लेकिन ये लिखा किसने? Nissim_Ezekiel ने लिखा है, और ये बैकग्राउंड कैजुअली आप याद भी रखना, इंपॉर्टेंट वर्क है। Next question, who is of Jewish origin? Jewish origin से कौन बिलोंग करता है? Kamala Das, Nissim, R K Narayan, none of this. तो ज्यूइश हमने आपको बताया था कि इन्हें ज्यूइश भी कहा जाता है, ठीक है, तो Nissim_Ezekiel है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, उसे जरूर याद रखिएगा। Who wrote these line I can not leave this island, was born here and belong. ये लाइन मैंने आपको पढ़ाते वक्त भी बोला था कि इसको याद रखना कि ये किसने जो है कही है, तो Nissim_Ezekiel ने कही है, लेकिन किस वर्क में कही है ये तो मुझे आप ही बताओगे, ठीक है, तो ज़रूर बताएगा कि किस वर्क में कहा गया था, और आपको पता भी होगा, अगर नहीं पता है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ लीजिएगा, मैं बता दूंगा। वैसे तो नोट्स में मैंने आपको लिखा है। In which of his poem did Nissim_Ezekiel talks about love and sex? वो कौन सी पोएम है जिसमें उन्होंने लव और सेक्स के बारे में बात की है? ऑप्शन है passion poems, hymns in, in darkness, the exact name, sixty poem. तो यहाँ पर जो सिक्सटी पोएम है उसमें उन्होंने लव और सेक्स के बारे में बोला है, तो आप ऐसे भी याद रख सकते हो। यहाँ पर लिखा है सिक्सटी पोएम और सिक्सटी और सेक्स दोनों लगभग मैच करते हैं, सिक्सटी सेक्स, तो इस तरह से आप इसको कोरिलेट करके याद कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, मैं इसी तरह से याद किया करता था जिस टाइम पे मैं तैयारी कर रहा था ट्वेंटी ट्वेंटी में एल टी वैकेंसी में, तो मैंने काफ़ी सारी चीज़ों को स्मार्टली याद करने की कोशिश की, क्योंकि अगर आप केवल रट्टा लगाने वाला काम करेंगे तो बहुत भारी हो जाता है एक वक्त के बाद। लेकिन अगर आप इस पर थोड़ा सा कुछ स्मार्टली, कुछ ऐसे ट्रिक्स, कुछ मैचिंग, ठीक है, न्यूमोनिक्स का काम कर, न्यूमोनिक्स के थ्रू कोशिश करेंगे तो ज़रूर आपको चीज़ें याद होने लगेंगी।
Who is bitten by the scorpion in the night of the scorpion? किसे काटा गया? ये तो आपको पता है कि मदर को जो है काटा गया था, डंक करा गया था स्कॉर्पियन के थ्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the origin of the race of Nissim Ezekiel? Origin race क्या थी उनकी? तो मैंने आपको बेने इजराइल बताया था, आपके नोट्स में भी आप इसको याद रखिएगा। इंडियन क्रिश्चियन वो नहीं थे, द्रविडियन भी नहीं थे, लैटिन अमेरिकन भी नहीं थे, बेने इजराइल जो है उनका ओरिजिन रेस था, तो ये आपको याद रहना चाहिए। सेवनटीन्थ क्वेश्चन हमारा है आज का, which of the following is work of Ezekiel? निम्नलिखित में से कौन सा काम जो है Nissim Ezekiel ने किया है? तो समर नहीं किया है, रफ पैसेज नहीं किया है, तो यहाँ पर अ टाइम टू चेंज किया है, तो डायरेक्टली आपको आंसर आ गया। और क्वेश्चन देखिए, मैं आपको इतना तो भी बता दे रहा हूँ कि एलटी में बहुत खतरनाक क्वेश्चन नहीं आते हैं, लेकिन दिक्कत यह है कि अगर आपको बेसिक बेसिक क्वेश्चनों को छोड़ के ज़्यादा हार्ड में चले गए तो और समस्या वहाँ पे पैदा होती है। पढ़ना सब कुछ है, लेकिन जो बहुत हमें लगता है कि ये तो बड़े आसान सवाल है, ये तो पूछा ही नहीं जाएगा, लेकिन पूछे अक्सर ऐसे ही सवाल जाते हैं। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को भी हम जरूर डिस्कस करेंगे बीच में, मैं आपको दिखाऊंगा कि कितने ईजी क्वेश्चन पूछे थे। The theme of Ezekiel's poetry, Ezekiel poetry की थीम क्या रहती है? Rural life in the city, nature या फिर मिस्टिसिज्म। तो यहाँ पर जो है लाइफ इन द सिटी जो है उनकी थीम रहती है पोइट्री की, तो ये आपको पता रहना चाहिए। And the next question is 19, in India, ये उनकी पोएम है एक्चुअली, ये उनका वर्क है। In India Nissim Ezekiel depict the relationship between, in India जो उनका वर्क है उसमें उन्होंने किस चीज़ के बारे में डिपिक्ट किया हुआ है? ऑप्शन है literature and sex, literature and environment, literature and science, literature and war. तो इसका है लिटरेचर एंड सेक्स, ठीक है, इन इंडिया, क्योंकि इंडिया में साहित्य है, इंडिया में जो है आप साहित्य के हिसाब से याद रख सकते हैं, सारे साहित्यिक चीज़ें जो है इंडिया में है, तो in India literature and sex, ऐसे करके आप इसको याद कर लीजिएगा। हर चीज़ की ट्रिक तो नहीं बता सकता, लेकिन जितनी मुझे अभी आइडिया आ रहा है आपको बता रहा हूँ। What did the villagers say about the scorpion sting? Villagers ने स्कॉर्पियन के स्टिंग करने को क्या कहा? यानी जब उसने काट लिया था मदर को, तो विलेजर्स ने इस पर क्या कमेंट किया? That it would be balance that bad karma in the past life, that it would hurt, that it was fun, that it was incurable. तो यहाँ पर जो गांव वालों ने कहा था, विलेजर्स ने कहा था, उन्होंने कहा था क्या? That it would be balance that bad karma in the past. अब आपको पता ही है, कुछ बुरा हो जाए तो पड़ोसी यही कहते हैं, कुछ पुराने बुरे कर्म होंगे इस वजह से ऐसा हुआ। तो ऐसे ही आप याद रख लेना कि पड़ोसी, पड़ोसियों का काम क्या है कि कर्मों पर डाल देना सब कुछ, कि कर्म खराब होंगे इसलिए बिच्छू ने काट डाला। तो ऐसे करके आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। वैसे मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपके गांव वाले ख़राब हैं, आपके अच्छे हो सकते हैं। What is the Ezekiel second collection of poetry called? उनकी सेकंड जो कलेक्शन है पोइट्री का वो क्या कहलाता है? The stone, the scorpion, a time to change, 60 poem. बताइए, ये तो मैंने आपको बताया है फर्स्ट सेकंड थर्ड कलेक्शन के बारे में, तो ये तो आपको जानकारी होगी ही। तो उनका जो सेकंड, अ, बुक कलेक्शन है सॉरी पोइट्री कलेक्शन है वो उनका है सिक्सटी पोएम, ठीक है। आ, उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी टू वाले क्वेश्चन में। ये इस क्वेश्चन में थोड़ा सा गड़बड़ होगी, इसमें मैं लाइंस मेंशन करना भूल गया, तो इसको अभी हम फिलहाल स्किप करेंगे। तो आज ट्वेंटी फोर ही क्वेश्चन रहेंगे हमारे, ठीक है। थोड़ा तेज़ी से स्क्रॉल हो जा रहा है। Who does Ezekiel dedicate a poem in to in sixty poem? Sixty poem जो है किसे डेडिकेट करते हैं? गर्ट्रूड स्टेन को, एजरा पाउंड को, विलियम कैरोल्स विलियम्स को या फिर टी एस इलियट को? तो इसका राइट आंसर है विलियम कैरोल्स विलियम को सिक्सटी पोएम को क्या करते हैं, डेडिकेट करते हैं, ठीक है। And the next question is what animal does Ezekiel dedicate a poem to in sixty poem? किस एनिमल को वो जो डेडिकेट करते हैं सिक्सटी पोएम में, तो वो एनिमल जो है वो कौन सा है? स्क्वेरल, ठीक है। स्क्वेरल के को जो है डेडिकेट करते हैं वो पोएम, सिक्सटी पोएम। तो ये थे आज के क्वेश्चन। एक क्वेश्चन और इसमें बच रहा है, बिल्कुल इसको भी हम कर लेते हैं। Which of the following play is not by Nissim Ezekiel? Nissim Ezekiel का कौन सा कार्य नहीं है इनमें से? तो देखिए अब इससे क्या होता है, ऐसे क्वेश्चन देखिए हमें कुछ नए वर्क्स पता चलते हैं। जैसे नलिनी जो है, नलिनी जो है इनका वर्क है, मैरिज पोएम भी इनका वर्क है, the sleep walkers भी इनका वर्क है, लेकिन द डोल्ड्रमर्स इनका वर्क नहीं है, तो ये आपको याद रखना है। तो आज की वीडियो में इतना ही फ़िलहाल, और बताइएगा ज़रूर कि क्या रहा आपका स्कोर, और चैनल में नए हैं तो बार-बार वही चीज़ मैं नहीं कहूँगा, सब्सक्राइब करने की कोशिश करें और लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं एक रामानुजन या फिर सरोजिनी नायडू में से किसी एक टॉपिक पर आपको पढ़ाया जाएगा। Thank you so much.